नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश शर्मा स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel digital service में। आज हम बात करने वाले हैं एक नए वीडियो के ऊपर, जिसमें हम बात करेंगे Manaksia कोटेड शेयर्स के बारे में। कंपनी के इस शेयर में लगातार अपर सर्किट हमें देखने को मिल रहा है, लेकिन वाकई में क्या इस कंपनी में फ्यूचर में कुछ अच्छे ग्रोथ देखने को मिल सकती है? एज आ इन्वेस्टर क्या आपको इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए? तो डिटेल एनालिसिस करेंगे शेयर पर। पहली बार आए वीडियो पर चैनल को लाइक करें, वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करें। सबसे पहले हम बात करते हैं कंपनी के रेवेन्यू के। कंपनी के रेवेन्यू में लगातार हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है। अगर हम बात करें 2017 से तो उनकी उनके रेवेन्यू में हमें गिरावट देखने को मिल रही थी, लेकिन लॉकडाउन के बाद इनके रेवेन्यू में एक मैसिव जंप हमें देखने को मिला है। अगर हम बात करें 2021 की तो वहीं बात करें नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट इनका जहां पहले एक करोड़ रुपए के करीब था, 2019 में कोई भी नेट प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाई थी कंपनी। उसके बाद कोरोना काल में लॉकडाउन होने के बावजूद भी इन्होंने एक अच्छी जंप दिखाई अपने प्रॉफिट ग्रोथ में, जहां पर कंपनी ने दो करोड़ रुपए का नेट इनकम जनरेट करी। नेट प्रॉफिट इनका बढ़ करके पाँच करोड़ का भी हो गया, दो से पाँच करोड़, यानी कि एक बहुत ही अच्छे फंडामेंटल्स दिख रहे हैं अभी तक कंपनी में हमको। वहीं बात करें ईपीएस की तो ईपीएस हमें ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी 5.86 है, जो पिछले क्वार्टर पिछले साल 2.99% का देखने को मिल रहा था। डेब्ट टू इक्विटी रेशियो थोड़ा सा इनका बढ़ा है, जो एक कंसर्न का विषय है, लेकिन अगर बात करें 2020 से तो 2021 से थोड़ा सा घटा हुआ है, तो इस पर आप भी कंसीडर कर सकते हैं। थोड़ा सा कंसर्न वाला विषय है, लेकिन एक निग्लिजिबल हम इसे कह सकते हैं। शेयर holding pattern देखें तो सितंबर 2020 के क्वार्टर में 67.21% की थी। वहीं सितंबर 2021 में इन्होंने अपने शेयर्स होल्डिंग में अपने शेयर्स को बढ़ाए हैं प्रमोटर ने, जो किसी भी कंपनी के लिए काफ़ी पॉजिटिव बात हमें देखने को मिल रही है। 67.43 करंटली प्रमोटर ऑन करते हैं इस कंपनी में अपने शेयर्स। वहीं पब्लिक के पास 32.57% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। कंपाउंड सेल्स ग्रोथ की बात करें तो 10 साल का डेटा अवेलेबल नहीं है, कारण क्योंकि ये मनाक्शिया ग्रुप की डीमर्जर कंपनी थी जो दो जो 2010 में जिसको इनकॉर्पोरेट किया गया था और यह कोलकाता बेस्ड कंपनी है। पाँच साल का रिटर्न अगर आप देखें कंपाउंड सेल्स ग्रोथ तो 15% की है, जो काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। थ्री ईयर्स में 21% की सेल्स ग्रोथ और वहीं ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ 108% की अच्छी खासी जंप हमें देखने को मिल रही है इनके सेल्स ग्रोथ के अंदर। कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ भी अगर हम देखें तो थ्री ईयर्स का डेटा फोर्टी फाइव परसेंट का है, T T M one forty three percent, जिसको हम फोर स्टार दे ही सकते हैं। स्टॉक प्राइस सी ए जी आर देखें तो वन ईयर में इस शेयर ने फाइव सिक्सटी परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न कम बना करके दिए हैं। Return on equity last year से सिक्स परसेंट से बढ़ी है, जो एक नॉमिनल अच्छी ग्रोथ मान सकते हैं अगर आप एक माइक्रो कैप कंपनी की बात कर रहे हैं तो। शेयर कैपिटल भी इनका सेवन का है। रिजर्व कंपनी ने लगातार अपने बढ़ाए हैं, सेवेंटी सिक्स करोड़ से यहाँ पर बढ़ा करके कंपनी ने अपने रिजर्व को 98 करोड़ के करीब कर दिया है, जो बहुत ही अच्छी बात है। बोरोइंग इनकी बढ़ी है, जिस पर हमने चर्चा करी थी। अदर लाइबिलिटीज़ देखें तो 225 करोड़ की लाइबिलिटीज़ भी इनके पास देखने को मिल रही है। फिक्स्ड एसेट कंपनी ने बढ़ाए हैं 73 के थे दो सौ नौ 73 के थे जो बढ़ करके 131। टोटल लाइबिलिटीज़ इनकी 476 करोड़ की है। C W I P 57 का है। इन्वेस्टमेंट कोई है, अदर एसेट्स 288। बात करें कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी 20 का है, अच्छी बात है। नेट कैश फ्लो कंपनी के पास पॉजिटिव में है। तो अभी तक जहां तक डेटा देखा तो कंपनी हमें इस एक माइक्रो कैप होने के नाते शानदार परफॉर्म करती नज़र आ रही है। बात करें अगर इनके हम कंपनी के बारे में तो देखिए mosquito repellent coils, manufacturer of mosquito coils in South East Asia, जिनके प्लांट लोकेटेड हैं साउथ ईस्ट एशिया में, जिसके अंदर भोपाल, गुवाहाटी, हैदराबाद जैसी शहरों में आप इनके प्लांट देख सकते हैं। वही बात करें तो अल्ट्रा मरीन ब्लू पाउडर भी कंपनी बनाती है, जिसके बारे में आप यहाँ देख सकते हो, जो रॉबिन ब्लू के नाम से आता है, जिसका यूज़ फैब्रिक वाइटनर के लिए किया जाता है। वहीं अगर हम बात करें इस कंपनी के बारे में तो एक कलर स्ट्रॉन्ग करके प्रोडक्ट भी बनाती है कंपनी, तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, डिटेल्स में आप देख सकते हैं। बात करें इनकी ग्लोबली प्रेजेंस की तो इसी जगह पर आप इनका देख सकते हैं कि Russia, Germany, Greece, Iran, Iran, India, UAE जैसे देशों में इनकी प्रेजेंस रखती है। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के बात करें अगर कंपनी के रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से, तो 2020-21 में इन्होंने जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन किए हैं वो चार हज़ार चार चवालीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर लाख यानी कि 445 करोड़ के देखने को मिल रहे थे, जो पिछले साल से अगर हम तुलना करेंगे 245 करोड़ का था एफ वाई ट्वेंटी में। अब फ्यूचर आउटलुक अगर देखें तो कंपनी ने इनोवेटिव स्टेप लिए हैं, जैसे कि रॉ मटेरियल जैसे कि raw material raw material sourcing में आपका नेगोशिएशन, इन्वेंट्री मैनेजमेंट, स्ट्रेस और sales of value added product and increasing export sales. अब इनका जो कच्छ प्लांट है जो गुजरात में है वो फुल्ली ऑपरेशनल है, जिसमें कंपनी ने अपने एक्सपेंशन इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी को बढ़ा रहे, बढ़ाया है और साथ ही साथ इन्होंने अपने कलर्स कोटिंग कैपेसिटी को 40% से बढ़ाया भी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा डेटा है, आप स्क्रीनशॉट के थ्रू इनको चाहो तो बाद में ईजिली समझ सकते हो। अभी ये कंपनी की स्टैंड अलोन बैलेंस शीट है, जिसमें कंपनी ने non current assets, current assets, total assets सभी के बारे में बताया गया है। तो इसमें आप चाहो तो डिटेल से एनालिसिस कर सकते हो। स्टैंड अलोन बैलेंस शीट के अंदर कंपनी के non current assets, property, plants, equipment, capital work in progress, financial assets, current assets, inventory, financial assets सभी के बारे में डिटेल से बताया गया है। तो वहीं अगर हम बात करें अभी कंपनी के टोटल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की, तो इनकी देखिए लैंड भी यहाँ पर पूरी डिटेल से मैंने देखी इनका एक आपका इनकी एनुअल रिपोर्ट मैंने कंपनी की निकाली हुई थी, तो इसमें आप डिटेल से एनालिसिस कर सकते हैं, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा ना हो इसलिए मैं आपको ब्रीफ में समझाना की कोशिश कर रहा हूँ। इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिएगा।
अभी यहाँ पर हम अगर बात करें कंपनी के अंदर, देखिए company steel and aluminium product, packaging product, metal container, FMCG segment, ultramarine blue powder, mosquito repellent coils, जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया है। तो कंपनी इस तरह के छः सेगमेंट के अंदर ज़्यादातर काम करती है। कंपनी का कहना है कि जो डिमांड इनकी है स्टील प्रोडक्ट की वो रेगुलरली बढ़ रही है, जिससे इनके इन्वेस्टमेंट में कंपनी को आगे काफ़ी ग्रोथ देखने को मिल रहा, मिल सकता है और एक larger business company volume create कर सकती है आने वाले अपकमिंग सालों में। तो the company is also in the process of evaluating possibility of adding more product alongside production of ultramarine blue at their Mandideep facilities. Company का कहना यह भी है कि फाइनेंस कॉस्ट 1911 लाख की इनकी हो गई थी, जो पिछले साल सोलह सौ तिरानवे लाख की देखने को मिली थी, जिसका जिसके बढ़ने के कारण मटेरियल कॉस्ट का फ्लैक्चुएशन था। इसी के कारण इनके जो है फाइनेंशियल कॉस्ट हमें बढ़ती देखने को मिली थी। अब स्टैंड अलोन बैलेंस शीट भी आप चाहो तो देख लीजिएगा, मैंने पूरा ऑलरेडी बता रखा है। तो अब हम चलते हैं कंपनी के टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर कि क्या प्रोस्पेक्ट हैं, क्या फ्यूचर में कमिंग डेज में हमको इनके टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अगर हम टेक्निकल चार्ट की बात करें तो कंपनी ने 2017 में एक ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का हाई बनाया था, जिसमें अगर एक ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, जिसे हम मल्टी ईयर ब्रेकआउट भी कह सकते हैं। तो मल्टी ईयर ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, क्योंकि हालांकि स्टॉक रेगुलर अपर सर्किट में चल रहा है, तो यहाँ से टारगेट देना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। अब आप सपोर्ट की बात करें तो पहला जो सबसे जो डीप सपोर्ट, अगर आप एक लॉन्ग टर्म रोल प्ले करना चाहते हैं स्टॉक के अंदर, तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का एक स्टॉप लॉस लेकर के लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म के लिए प्ले कर सकते हैं। जिस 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 हिसाब से कंपनी ने अपने रिजल्ट्स दिखाए हैं उस हिसाब से कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है एक स्मॉल कैप होने के, एक माइक्रो कैप होने के नाते। तो आप इसमें अगर इन्वेस्टेड हैं या आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उतना ही अमाउंट लगाइए इतना कि आप खोने के लिए तैयार हों, ताकि आपको अगर स्टॉक यहाँ से मान लीजिए गिरता भी है तो आपको उस पैसे को खोने का दुख भी ना हो। तो इस एनालिसिस में अगर मैं इसको स्टार देने की बात करूँ तो मेरी तरफ से इसको five out of four star, four out of five star दिया जाता है, जो मेरे कैलकुलेशन पे काफ़ी फिट बैठता है। तो यहाँ से आप चाहो तो कंपनी को बाय कर कर चल सकते हो। देखिए एग्जांपल देना चाहो, वो डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ, सेबी रजिस्टर्ड सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, तो कृपया निवेश करने से पहले खुद की रिसर्च या अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की राय ज़रूर ले लें। आई होप आप लोग वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ मेरे टेलीग्राम लिंक की, टेलीग्राम चैनल की लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिसमें आप चाहो तो मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, मैंने हाल ही में अपनी एक पेड सर्विस स्टार्ट करी है, जहाँ पर हमारी एक्यूरेसी नाइन्टी परसेंट प्लस रहती है, जिसके मैंने कई सारे प्रूफ भी आप लोगों को दे रखे हैं। आप चाहो तो उसको भी एक बार कंसिडर कर सकते हो, मेरी प्रीमियम सर्विस का भी लुत्फ़ उठा सकते हो। तो thank you very much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।